15 नमबर, integral निकला है, sine का पाउर 6x, by में cos का पाउर 8x dx अचा, यहाँ से हम लोगे काम करते हैं, sine का पाउर 6 और by में cos का पाउर 6 तो यह 10 का पाउर 6 हो जाएगा, और यहाँ बच गया cos square, उपर जाएगा तो क्या हो जाएगा वो से के square x dx है ना, अब इसमें put कर दीजिए, tan x को t और differentiate कर देते हैं, with respect to x तो हो जाएगा यहाँ पर से के square x equal to dt और by में dx, यहाँ हो जाएगा यह से के square x dx equal to dt चलिए, तो यहाँ पर tan x को हमनों t कर दें, t का पाउर 6 और यह dt हो जाएगा, से के square x dx तो प्रॉपटी का है, power make add करके और power को नीचे note कर दीजिए, यहाँ आ जाएगा पर tan का power 7 x और by में 7 plus c, option number b हो जाएगा, तो आज की class में इतना ही